Dear students, welcome to Edu Hub online classes. मैं हूं जयंत। तो दोस्तों, आज एक नई अपडेट निकल के आ रही है, उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। एग्जाम्स को लेकर एक नया अपडेट आया है कि ट्वेल्थ cbse board exam छात्रों ने सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस को लिखा है चिट्ठी। जो स्टूडेंट है दोस्तों, स्टूडेंट और अभिभावक लगातार मांग कर रहे हैं कि हमारे एग्ज़ाम जो है कैंसिल करा दिए जाए। तो इसी को देखते हुए छात्रों ने क्या किया है, सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस, चीफ जस्टिस को चिट्ठी लिखी और कहा परीक्षा रद्द करा दे, इससे हमारी जान को है खतरा। तो केंद्र ने क्या सुझाव दिए हैं, थोड़ा सा अपडेट आपको देना चाहूँगा। अठारहवें साल का छः महीना पूरा कर चुके जो विद्यार्थी हैं, बारहवीं के छात्र हैं, उनको 18 से 44 वाले ग्रुप में शामिल करके वैक्सीन दी जाए, वैक्सीन कर दी जानी चाहिए। पहली बात ये कही गई। दूसरा, केंद्र सरकार 12 साल से अधिक उम्र के बच्चों के लिए अप्रूव्ड वैक्सीन को भारत में बच्चों के लिए खरीदे, ठीक है। उसके बाद अगर वैक्सीनेशन हो जाए तो होना चाहिए एग्ज़ाम, अगर वैक्सीनेशन नहीं हो पाती है तो एग्ज़ाम को रद्द कर देना चाहिए। तो ये तीन बातें निकल के आ रही है। आगे देखें, cbse बारहवीं के एग्ज़ाम को लेकर केंद्र सरकार और राज्य सरकारों ने ठनी हुई है। जहां एक और केंद्र सरकार उसे जुलाई या अगस्त में करवाने की तैयारी में लग रही है, वहीं दिल्ली और महाराष्ट्र समेत कई राज्य इस बात पर अड़े हैं बिना वैक्सीनेशन के स्टूडेंट के एग्ज़ाम के लिए न बुलाया जाए। तो अभी तक दोस्तों कोई डिसीजन नहीं आया है, लेकिन ये बात कही जा रही है कि पहले हो जाए वैक्सीनेशन और उसके बाद ही होने चाहिए एग्ज़ाम। इस कड़ी में मंगलवार को cbse बारहवीं की कक्षा के करीब 300 स्टूडेंट ने चीफ जस्टिस एन वी रमना को चिट्ठी लिखी है। अपने लेटर पिटीशन में इन स्टूडेंट ने कोरोना के बीच फिजिकल एग्जाम कराने का cbse का फैसला रद्द करने की मांग की है। स्टूडेंट ने सुप्रीम कोर्ट से सरकार को असेसमेंट का वैकल्पिक तरीका तय करने का निर्देश भी, अपील भी की है। तो ये कह रहे हैं कि इंटरनल असेसमेंट के बेसिस पे आप हमारे मार्क्स दे दीजिए, फिजिकल एग्जाम करवाना बहुत डिफिकल्ट है, इसलिए इन्होंने बच्चों ने क्या किया, एन वी रमना को चिट्ठी भी लिखी है, ठीक है। आगे देखो क्या-क्या बातें और है। सिसोदिया ने क्या-क्या सुझाव दिए कि केंद्र 18वें साल का 6 महीना पूरा कर चुके 12वीं के छात्रों को वैक्सीन लगा दो, 12 साल से अधिक उम्र के लिए अप्रूव्ड वैक्सीन भारत के लिए खरीदी जाए। वे टीचर जिन्होंने किसी भी कारण से अब वैक्सीन नहीं ली हो उन्हें भी जो है वैक्सीनेशन ज़रूर लगवाया जाए। अगर वैक्सीनेशन का विकल्प फिलहाल संभव न हो सके तो बोर्ड की परीक्षा पूरी तरीके से रद्द कर देनी चाहिए। 10वीं और 11वीं के मार्क्स और स्कूल के आंकलन पर 12वीं क्लास का जो रिजल्ट है वो घोषित किया जाना चाहिए। जो बच्चे रिजल्ट से सहमत न हो उनके लिए प्लान बी के तहत परीक्षा करवाने का ऑप्शन खुला रहना चाहिए। तो ये छह बातें जो है अभी मेन मुद्दा है दोस्तों, इन्हीं छह बातों पे डिस्कशन हो रहा है और इसी के बाद जो है फाइनल डिसीजन लिया जाएगा। तो दोस्तों आप हमारे चैनल से बने रहे, जैसे ही कोई अपडेट आएगा आपको मैं इसी चैनल के माध्यम से प्रोवाइड कराऊंगा दोस्तों। Thank you, have a nice day, bye bye, जय हिंद।